Hello everyone, welcome to my channel Dear English Decoder, myself Vikas Sinha. आज के इस रीडिंग न्यूज़पेपर सीरीज के पार्ट सिक्स में हम एक नए टॉपिक को कवर करेंगे, जिसके थ्रू आप नए word meanings, writing skill, English grammar और न्यूज़पेपर हेडलाइंस को कैसे पढ़ते हैं, उसका ग्रामर किस तरह का होता है, आप उस सारे चीज़ों को समझेंगे, जैसा कि आपने पिछले कुछ पार्ट्स में भी देखा होगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस चैनल पे आपको इस तरह का कंटेंट्स डेली मिलता है। तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Two lynched in Chhattisgarh for carrying buffaloes in truck. यहाँ लिंच का मतलब होता है भीड़ हत्या। जब किसी को भीड़ पीट पीट कर मार डालती है इलीगली तो उसको लिंच कहते हैं। यानी दो लोगों को लिंच किया गया। यहाँ लिंच लिखा हुआ है सिंपल पास्ट में, लेकिन एक्चुअली सिंपल पास्ट को हम पैसिव वॉइस में पढ़ते हैं। हेडिंग का ग्रामर कुछ अलग तरह का होता है न्यूज़पेपर का हेडिंग। तो टू लिंच्ड का मतलब टू वर लिंच्ड, यानी दो लोगों की भीड़ के द्वारा पीट पीट कर हत्या कर दी गई। कहाँ? तो इन छत्तीसगढ़। बड़े प्लेस के लिए हम इन प्रीपोजिशन का यूज करते हैं। For carrying, for is a preposition और प्रीपोजिशन के बाद वर्ब में I N G जरूर लगता है। तो दो लोगों को लिंच किया गया, यानी भीड़ के द्वारा हत्या कर दी गई, पीट पीट के मार दिया गया छत्तीसगढ़ में। किस चीज के लिए? फॉर कैरिंग बुफेलोज, क्योंकि वो बुफेलोज, बुफेलोज का मतलब भैंस होता है, वो बुफेलोज ले जा रहे थे इन ट्रक, ट्रक पर वो अपने बुफेलोज को ले जा रहे थे। अब यहाँ पे देखिए बीटन, थ्रोन ऑफ। अब बीटन है मतलब ये पैसिव वॉइस में सारा चल रहा है, यानी दे वर बीटन, उनको पीटा गया। दे वर थ्रोन यानी उनको फेंक दिया गया। कहाँ से? Off Mahanadi bridge. Of का मतलब होता है किसी चीज से अलगाव, यानी महानदी ब्रिज से उनको फेंक दिया गया। वन ग्रीवसली हर्ट, यानी एक को गंभीर चोट आई है। हर्ट क्या है? एक वर्ब है और वर्ब में ऐड होने वाला एडवर्ब होता है, एल वाई एडवर्ब बनाता है। ग्रीवसली हर्ट का मतलब बुरी तरह से घायल। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। <clears throat> To truckers, अब ट्रकर्स जो हम लोग ट्रक ड्राइवर कहते हैं ना, उसको ट्रकर्स भी कहा जाता है। Two truckers from Uttar Pradesh were allegedly lynched by cow vigilantes near temple town Arang. यानी टू ट्रकर्स यानी दो ट्रक ड्राइवर्स को जो कि उत्तर प्रदेश से थे, वर अलेज्डली, अलेज्डली का मतलब होता है कथित रूप से, कथित रूप से मतलब ऐसा बताया जा रहा है कि उनको भीड़ के द्वारा पीट पीट कर मार दिया गया। लिंच्ड बाय किसके द्वारा? <clears throat> <clears throat> काउ विजिलेंटीज, विजिलेंटीज का मतलब होता है सतर्कता समिति का सदस्य, यानी वो लीगल नहीं है लेकिन पुलिस जब किसी काम को नहीं करती है तो कुछ लोग अपना एक संगठन बना लेते हैं और वो उस काम को करना शुरू करते हैं, तो उसको बोलते हैं विजिलेंटीज, यानी सतर्कता समूह के सदस्य। तो by cow vigilantes near temple town, temple town का नाम क्या है? अरंग। कहाँ पे है? तो in Chhattisgarh. In the early hours of Friday, यानी जो बोलते हैं ना तड़के, यानी अर्ली मॉर्निंग, सुबह सुबह। कब? तो वाइल, वाइल का यूज तब हम करते हैं जब एक ही समय में दो काम हो। वाइल ट्रांसपोर्टिंग बुफेलोज, यानी जब वे ट्रकर्स वो बुफेलोज को ले जा रहे थे तो उनकी हत्या कर दी गई बाय काउ विजिलेंटीज, यानी पीट पीट कर मार दिया गया। अ थर्ड, यानी तीन ट्रकर्स थे, इसका मतलब तीन व्यक्ति थे, जिसमें से एक तीसरा, एक तीसरा अ थर्ड हैज सर्वाइव्ड, यानी वो किसी तरह से बचा है। हैज यानी कि present perfect tense, with critical injuries, यानी वो किसी तरह से बचा है लेकिन उसको गंभीर चोट आई है, critically critical sorry critical injuries. जैसे यहाँ पे हम लोगों ने पढ़ा था ना ग्रीवसली हर्ट, उसी का सिनोनिम हो गया क्रिटिकल इंजरीज। अब सत्तावन second video, video is a noun, of के पहले हमेशा नाउन आता है, नाउन में ऐड होने वाला एडजेक्टिव, तो सत्तावन सेकेंड एक एडजेक्टिव का काम कर रहा है, वीडियो is a noun और नाउन की वजह से यहाँ पे अ लिखा गया है। अब ये नहीं सोचना कि सत्तावन के पहले अ क्यों लिखा गया, अ दरअसल आया किसके लिए? वीडियो के लिए, और ये नाउन है तो ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है और नाउन के लिए अ जरूर आता है, यानी एक संतावन सेकेंड का वीडियो ऑफ the survivor, यानी जो बचा है उसका सत्तावन सेकेंड सत्तावन सेकेंड का एक वीडियो है जो सर्कुलेट कर रहा है, सब तरफ सर्कुलेट हो रहा है। कहाँ पे? ऑन सोशल मीडिया, यानी सोशल मीडिया पे ये रन कर रहा है, सर्कुलेट कर रहा है। और ये जो वीडियो है बोला जा रहा है gives a chilling account. Chilling account, chilling का मतलब होता है फ्राइटनिंग, डरावना, अकाउंट ऑफ the attack, यानी ये जो वीडियो है वो एक डरावना वर्णन कर रहा है अटैक किस तरह से उन पर कितना घातक हुआ, किस तरह से भयानक हमला किया गया, वो चिलिंग अकाउंट ये वीडियो दिखा रहा है। While someone questions him about the incident, यानी जब कोई उससे सवाल कर रहा है इंसिडेंट के बारे में और जब वो बता रहा है तो उससे पता लगता है कितना भयानक सिचुएशन हुआ होगा उस समय। The survivor who seems सीम का मतलब होता है प्रतीत होना, सिंपल प्रेजेंट टेंस। सर्वाइवर जो प्रतीत होता है, बेयरली कॉन्शियस, कॉन्शियस मतलब होश में, और बेयरली मतलब होता है मुश्किल से। कॉन्शियस एडजेक्टिव है और एडजेक्टिव में ऐड होने वाला एडवर्ब होता है, तो बेयरली मतलब मुश्किल से, यानी मुश्किल से वो होश में आ रहा था। इन his hospital bed, यानी वो हॉस्पिटल में भर्ती था और मुश्किल से ही होश में, मतलब अर्ध बेहोशी की हालत में वो था। और उसमें वो आंसर दे रहा था इन मोनोसिलेबल्स। अब मोनोसिलेबल्स का मतलब किसी भी क्वेश्चन का जवाब हाँ या सिर्फ ना में देना, वही चीज बोला जा रहा है। Answers in monosyllables yes and no, सिर्फ जवाब हाँ या ना में दे रहा था, इसके अलावा वो बोलने की स्थिति में नहीं था। He says that fourteen fifteen people attacked them. वह कहता है कि चौदह पंद्रह लोग जो थे उन्होंने उन पे अटैक किया। Beat two of them to death, उनमें से दो को पीट पीट कर मार डाला गया, है ना। बीट देम टू डेथ मतलब पीट पीट कर मार दिया गया, वही लिंच किया गया। एंड थ्रू, सिंपल पास्ट में सब चल रहा है, थ्रो का we to through, और उन्हें फेंक दिया, यानी उनके बॉडीज को, थ्रू their bodies, कहाँ से फेंक दिया गया? फ्रॉम the bridge. कहाँ फेंक दिया गया? On to the river bed. River bed का मतलब हो गया नदी तल, उस पर फेंक दिया गया। ऑन टू, ऑन टू का यूज हम तब करते हैं जब मोशन के साथ किसी चीज पर कोई चीज को रखा या फेंका जाता है, तो on to the river bed. On to is a preposition. The survivor says, यानी जो बचा हुआ आदमी है, जो जिंदा भी बचा हुआ है सर्वाइवर, वो कहता है he jumped off the bridge to save his life, यानी वह नदी से नदी में कूद गया। कहाँ से? जम्प्ड ऑफ the bridge, यानी पुल से ही कूद गया अपने जीवन को बचाने के लिए, to save his life. The thirty foot fall, अब देखिए फॉल is a noun, देखिए आर्टिकल है, आर्टिकल आया मतलब आगे नाउन जरूर आएगा, तो fall is a noun, noun में ऐड होने वाला एडजेक्टिव, इसीलिए थर्टी फुट एडजेक्टिव का काम कर रहा है। The thirty foot top fall, यानी तीस फीट की ऊंचाई से वो यानी कि कूदा था। Left him with multiple injuries, अब तीस फीट नी, मतलब नीचे वो कूदा जिससे उसको बहुत तरह की चोटें आई, मल्टीपल इंजरीज मतलब बहुत सारी चोटें आई। The body of one of those killed shows multiple injuries and fractures, यानी जो दो लोग मारे गए उसमें से एक की बॉडी ये बताता है, उसकी बॉडी को देखकर ये पता लगा कि उसमें मल्टीपल इंजरीज था, यानी बहुत बुरे तरीके से मारा गया होगा और उसके बॉडी में फ्रैक्चर भी था। With one foot split apart, यानी एक पैर पैर को फाड़ के अलग भी कर दिया गया। से सोर्सेज, सूत्रों ने ऐसा कहा।
While police didn't reveal the names of the victims, victim मतलब जिसके साथ ये कांड हुआ यानी पीड़ित, पुलिस ने अभी तक रिवील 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 का मतलब था प्रकट करना, डिस्क्लोज करना, तो पुलिस ने अभी तक उनके नामों को, विक्टिम्स जो है उनके नामों को रिवील नहीं किया है। Sources said those killed were, लेकिन सूत्रों के हवाले से ये बताया गया कि जो मारे गए those killed वर चांद मियाँ, यानी पुलिस ने नहीं कहा, किसी अन्य स्रोत से ये पता चला। उनका नाम था चांद मियाँ जो तेईस इयर्स एज का था, and Guddu Khan पैंतीस इयर्स एज का था, एंड the injured person यानी जो घायल यानी जो सर्वाइवर जो बचा हुआ है is Saddam Qureshi. All of them are from Saharanpur U P, सारे कोई है जो यूपी के सहारनपुर से बिलोंग करते हैं। अकॉर्डिंग टू सोर्सेज यानी सूत्रों के अनुसार, some fifteen twenty vigilantes suspected them of smuggling cows, यानी पंद्रह से बीस जो विजिलेंटीज थे, वही जो सतर्कता समूह के सदस्य जो मैंने शुरू में बताया था, जो जो फिफ्टीन ट्वेंटी विजिलेंटीज थे उनको शक हुआ कि वो स्मगल कर रहे हैं, तस्करी कर रहे हैं काउज की, और and chased the Chhattisgarh registered truck, और उन्होंने उनका पीछा किया। चेज मतलब पीछा करना। छत्तीसगढ़ रजिस्टर्ड यानी ये जो ट्रक था वो छत्तीसगढ़ का ट्रक था, उनका उन्होंने पीछा किया विजिलेंटीज ने। फ्रॉम पटेवा यानी पटेवा से on the Mahasamund Arang road, यानी इस रोड पर उन्होंने पीछा किया। Around seventy kilometre from Raipur, यानी लगभग सत्तर किलोमीटर रायपुर से उन्होंने पीछा किया। दे इंटरसेप्टेड, इंटरसेप्टेड का मतलब मार्ग को रोकना, वो बीच में आके उनको इंटरसेप्ट किए, ट्रक को रोक दिए। ऑन अ ब्रिज, ब्रिज पर वो रोक दिए। On the Mahanadi river and unleashed an attack, और अटैक कर दिया। अनलीज का मतलब यहाँ कर देना, क्या निगेटिव एक्टिविटी, अटैक कर दिया। तो कर दिया के लिए हमेशा डू का यूज नहीं करते हैं, ये उसकी का सिनोनिम हो गया। अनलीश करना मतलब स्टार्ट करना, उन पर अटैक करना शुरू कर दिया। The truck was coming from Mahasamund to Raipur and was followed by some people, यानी ट्रक आ रहा था महासमंद से रायपुर की ओर और उनका पीछा किया, वॉज फॉलोड, अभी चेज बढ़ा रहा था, अब उसका सिनोनिम हो गया फॉलोड। इस तरह से आप सिनोनिम इंप्रूव कर सकते हैं। फॉलोड किया गया किसके द्वारा, बाय सम पीपल।
The deceased, ये जो डिसीज्ड का मतलब होता है मृतक, डिसीज्ड जो मर गए, the deceased are जो मर गए वो रेजिडेंट्स थे, निवासी थे, किसके? तो of Saharanpur U P. And the injured person, और जो घायल है, जो अभी हॉस्पिटल में जिसके बारे में पढ़े, जो स्टेटमेंट दे रहा है, has been admitted to a hospital, और इंजर्ड पर्सन को हॉस्पिटल में भर्ती किया गया है। He is not in a condition to give a statement, यानी वो उस कंडीशन में नहीं है कि वो स्टेटमेंट दे सके राइट now, अभी तुरंत। But police are trying to record his version, लेकिन पुलिस कोशिश कर रही है कि उसके स्टेटमेंट को, उसके वर्जन को रिकॉर्ड किया जाए। We are scanning C C T V footage of the location, हम लोग सी सी टी वी फुटेज को स्कैन कर रहे हैं, मतलब उसको एग्जामिन कर रहे हैं। अन एफ I R, अब यहाँ अन का यूज हुआ आर्टिकल, चूंकि एफ I R में पहला साउंड होता है ए, जो कि वॉवेल साउंड है, और उसके लिए हम अन का यूज करते हैं। तो an F I R has been registered, यानी एफ I R दर्ज कर लिया गया है। Raipur S S P Santosh Singh said, Raipur S S P Santosh Singh ने ये कहा। The S S P told T O I, यानी एस एस पी ने T O I Times of India को कहा that the postmortem of one person was conducted, यानी पोस्टमार्टम किया गया एक पर्सन का, कहाँ पे? तो इन रायपुर। कंडक्ट करना यानी पोस्टमार्टम करना, अब करना का हर जगह हम डू का यूज नहीं करते हैं, है ना, यहाँ पे कंडक्ट करना, postmortem was conducted in Raipur. और दूसरे का एंड ऑफ the other, दूसरे का किया गया in Mahasamund. Both reports are awaited, await का मतलब होता है प्रतीक्षा करना, यानी दोनों रिपोर्ट्स का इंतजार है, are awaited. Qureshi's condition is said to be critical, यानी जो सर्वाइवर है जिसका नाम कुरैशी है, उसका उसके कंडीशन को क्रिटिकल बताया जा रहा है, मतलब स्थिति नाजुक है, यानी वो भी बचेगा कि नहीं बचेगा इसका कुछ पता नहीं है। तो उम्मीद है कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा, ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, जिससे मैं आगे भी इस तरह का कंटेंट आपके लिए लाता रहूं। तो फिर नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट लेक्चर के साथ मिलते हैं। See you, bye.